प्रिय छात्रों, मैं doctor Sucheta Verma, assistant professor political science, SPC government college Bhim. आज हम BA पार्ट फर्स्ट के पेपर फर्स्ट के टॉपिक शक्ति के बारे में अध्ययन करेंगे और हम पढ़ेंगे राजनीति विज्ञान में शक्ति का दृष्टिकोण क्या है। राजनीति विज्ञान के अध्ययन का एक प्रमुख उद्देश्य यह जानना होता है कि शक्ति किसके हाथ में है, उसका प्रयोग किस प्रकार किया जा रहा है। इसी कारण वर्तमान समय के राजनीतिक विचारक राज्य के विचार को अभिव्यक्त करने की अपेक्षा शक्ति की धारणा व्यक्त करने में अधिक रुचि ले रहे हैं। वस्तुतः शक्ति राजनीतिक अनुसंधान का हृदय है और इसका स्पष्ट लाभ यह है कि इसके द्वारा दूसरे को प्रभावित करने वाली क्रिया को समझा जा सकता है। लेकिन कुछ समय पूर्व तक शक्ति के विचार को राजनीतिक अध्ययन में उचित स्थान प्राप्त नहीं था। प्राचीन काल में शक्ति की धारणा को असीमित या निरंकुश शक्ति से संबद्ध माना जाता था। इसी कारण इसके प्रति संदेह उत्पन्न होना नितांत स्वाभाविक था। वर्तमान समय में शक्ति की धारणा ने पर्याप्त महत्व और लोकप्रियता प्राप्त कर ली है और जॉर्ज कैटलिन तथा हैरोल्ड डी लास्वेल ने इस धारणा पर विस्तार से विचार व्यक्त किए हैं। लास्वेल वर्तमान युग का सबसे अधिक प्रसिद्ध एवं प्रभावशाली शक्ति शोधकर्ता है। राजनीति विज्ञान में शक्ति की धारणा को समझना इसीलिए भी आवश्यक हो जाता है कि इस संबंध में जो मिथ्या विचार प्रचलित हैं उसे दूर किया जा सके। लॉर्ड एक्टन का प्रसिद्ध कथन है, शक्ति भ्रष्ट करती है और निरंकुश शक्ति पूर्णतः भ्रष्ट कर देती है। इससे हमारे मन और मस्तिष्क में शक्ति के प्रति एक दुर्भावना को जन्म होता है। वस्तुस्थिति यह है कि शक्ति तो सामाजिक व्यवस्था के लिए नितांत आवश्यक है और शक्ति के बिना किसी प्रकार की सामाजिक व्यवस्था की कल्पना नहीं की जा सकती। केवल शक्ति की अति या शक्ति के दुरुपयोग के साथ ही भ्रष्टाचार को जोड़ा जा सकता है। इसी प्रकार एक नैतिक धारणा के रूप में सत्यमेव जयते नितांत औचित्यपूर्ण विचार है और मानवीय जीवन में हमारा आदर्श यही होना चाहिए। लेकिन हम जानते हैं कि सत्य के पीछे शक्ति का बल होने पर ही उसके विजय की आशा की जा सकती है। शक्ति का अर्थ और व्याख्या। रॉबर्ट ए डहल के अनुसार शक्ति के अध्ययन की प्रमुख कठिनाई यह है कि इसके अनेक अर्थ होते हैं। वस्तु वस्तु स्थिति यही है कि शक्ति को विभिन्न विचारकों ने अलग अलग रूपों में परिभाषित किया है। रॉबर्ट बायस्टेड के अनुसार शक्ति बल प्रयोग की योग्यता है, न कि उसकी वास्तविक प्रयोग। मैकाइवर के अनुसार शक्ति होने से हमारा अर्थ व्यक्तियों या व्यक्तियों के व्यवहार को नियंत्रित करने, विनियमित करने या निर्देशित करने की क्षमता से है। ऑर्गेन्स्की के अनुसार शक्ति दूसरे के आचरण को अपने लक्ष्यों के अनुरूप प्रभावित करने की क्षमता है। लासवेल, कैपलान, हर्बर्ट साइमन ने शक्ति को प्रभाव प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया है। उनके मतानुसार शक्ति का उपयोग करते हुए दूसरों की नीतियों और कार्यों को प्रभावित किया जाता है और इस प्रक्रिया में दोनों पक्षों के बीच घनिष्ठ संबंध रहता है। रॉबर्ट ए डहल के अनुसार शक्ति लोगों के पारस्परिक संबंधों की एक ऐसी विशेष स्थिति का नाम है जिसके अंतर्गत एक पक्ष द्वारा दूसरे पक्ष को प्रभावित कर उससे कुछ ऐसे कार्य कराए जा सकें जो उसके द्वारा अन्यथा न किए जाते।
लासवेल और कैपलान की उपयुक्त धारणाओं के अंतर्गत शक्ति को प्रभाव का पर्यायवाची मान लिया जाता है। कुछ परिस्थितियों में ये सत्य होता है, लेकिन सभी परिस्थितियों में नहीं। शक्ति और प्रभाव एक ही व्यक्ति में पाए जा सकते हैं और अलग-अलग व्यक्तियों या व्यक्ति समूहों में भी स्थित हो सकते हैं। हिटलर और चंगेज खान केवल शक्ति के प्रतीक थे, किंतु नेपोलियन और लिंकन आदि में शक्ति और प्रभाव दोनों पाए जाते हैं। शक्ति और प्रभाव दोनों प्रभावित व्यक्ति के व्यवहार को परिवर्तित करते हैं, किंतु उस व्यक्ति का व्यवहार शक्ति के कारण परिवर्तित हुआ है या प्रभाव के कारण, इसका निर्णय वह व्यक्ति स्वयं कर सकता है। यह दोनों एक दूसरे के लिए वर्धनकारी या बढ़ाने वाले भी हो सकते हैं। वास्तव में शक्ति मानव जीवन का एक सरल तत्व होने के स्थान पर बहुत अधिक जटिल और मैकाइवर के अनुसार तो एक बहुपक्षीय तत्व है। उदाहरण के लिए, जब ये कहा जाता है कि प्रधानमंत्री की मंत्रिमंडल पर कुछ शक्तियाँ हैं, तो ये कथन पूर्णतः निरर्थक न होते हुए भी कुछ बहुत अधिक उपयोगी नहीं है। शक्ति का सही रूप जानने के लिए अनेक बातों का उल्लेख करना होगा। उदाहरण के लिए, प्रधानमंत्री की शक्ति का स्रोत, क्षेत्र और आधार क्या है, मंत्रिमंडल पर अपनी शक्ति का प्रयोग करने के लिए प्रधानमंत्री कौन-कौन से साधन अपनाता है, मंत्रिमंडल पर उसकी शक्ति की मात्रा कितनी है और वह शक्ति कितनी व्यापक है। इन्हीं के माध्यम से हम जान सकते हैं कि प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल में से अधिक शक्तिशाली कौन है। निष्कर्ष रूप में राजनीतिक शक्ति के संबंध में तीन बातें कही जा सकती हैं। पहली है, राजनीतिक शक्ति धारण करने वालों में उच्च अधीनस्थ संबंध प्रकट होना स्वाभाविक है, अर्थात इसमें एक जिसमें शक्ति होगी वह उच्चता को प्राप्त करेगा और जिसमें शक्ति नहीं होगी या जो मानने वाला होगा वो अधीनस्थ होगा। द्वितीय, राजनीतिक शक्ति का प्रयोग अंततोगत्वा सामान्य जनता पर ही होता है और उसे सत्ता का प्रयोग करने वालों की बात माननी ही होती है। तीसरी, राजनीतिक शक्ति मनोवैज्ञानिक शक्ति प्रकट करती है, न कि भौतिक संबंध। अब हम शक्ति का बल, प्रभाव और सत्ता में क्या अंतर है या क्या भेद पाया जाता है उसका अध्ययन करते हैं। शक्ति और बल। सामान्यतः शक्ति और बल को एक ही मान लिया जाता है, किंतु वास्तव में इन दोनों में अंतर है। शक्ति बल का पर्यायवाची नहीं है, क्योंकि शक्ति प्रच्छन्न बल, प्रच्छन्न मतलब छुपा हुआ, छुपा हुआ बल है और बल प्रकट शक्ति मतलब बल जब प्रयोग किया जाता है तो प्रकट रूप में किया जाता है। शक्ति की पृष्ठभूमि में बल रह सकता है, किंतु वह बिल्कुल अलग है। शक्ति अप्रकट तत्व है, बल प्रकट तत्व है। बल का अर्थ है शास्तियों, सैंक्शंस की प्रयुक्ति या प्रतिबंधों की व्यवस्था, जिसमें साधारण जुर्माने से लेकर प्राणदंड तक शामिल है। इस दृष्टि से शक्ति एक मनोभाव अथवा पूर्ण क्षमता है जो कि बल को संभव बनाती है। रॉबर्ट बायस्टेड के अनुसार शक्ति बल प्रयोग की योग्यता है, न कि उसका वास्तविक प्रयोग। वास्तव में शक्ति, वास्तव में बल शक्ति का एक रूप है, किंतु बल ही शक्ति नहीं है। बायस्टेड ने शक्ति के तीन रूप बताए हैं, पहला बल, दूसरा प्रभाव, तीसरा प्रभुत्व। बल शक्ति के दामन में उसी प्रकार रहता है जिस प्रकार बादलों के बीच में बिजली। जब बल अमर्यादित और लक्ष्यहीन होता है तब हम उसे शक्ति नहीं कह सकते। अब हम देखते हैं शक्ति और प्रभाव। समानताएँ। शक्ति और प्रभाव यदि कुछ आधारों पर एक दूसरे के समान हैं तो दूसरी ओर इनमें महत्वपूर्ण असमानताएँ भी हैं। प्रचाश और बारात ने अपनी पुस्तक पॉलिटिकल पावर में इन दोनों में अनेक असमानताएँ बताई हैं। इन लेखकों के अनुसार शक्ति एवं प्रभाव दोनों ही बौद्धिक और संबंधात्मक हैं और एक दूसरे को सबलता प्रदान करते हैं। दोनों दोनों औचित्यपूर्ण हो जाने के पश्चात ही प्रभावशाली होते हैं। प्रभाव शक्ति उत्पन्न करता है और शक्ति प्रभाव दोनों को एक दूसरे की आवश्यकता पड़ती है। शक्ति और प्रभाव अलग अलग व्यक्ति में हो सकते हैं और शक्ति तथा प्रभाव दोनों के दर्शन एक ही व्यक्ति में किए जा सकते हैं। शक्ति एवं प्रभाव दोनों प्रभावित व्यक्ति के व्यवहार को प्रभावित करते हैं और वह व्यक्ति स्वयं बता सकता है कि उसका व्यवहार प्रभाव के कारण परिवर्तित हुआ है अथवा शक्ति के कारण, अन्यथा यह मालूम करना कठिन होता है। इसका निर्णय तो वह व्यक्ति खुद ही करेगा। यह दोनों एक दूसरे को बढ़ाने वाले भी हो सकते हैं। असमानताएँ। शक्ति और प्रभाव एक दूसरे से संबंधित होते हुए भी इनमें महत्वपूर्ण भेद पाया जाता है। पहले शक्ति दमनात्मक होती है, उसके पीछे कठोर भौतिक बल प्रतिबंधों का प्रयोग होता है। जबकि शक्ति का प्रयोग किया जाता है तो शक्ति से प्रभावित होने वाले व्यक्ति या समूह के पास उसे स्वीकार करने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं होता। प्रभाव अनुनयात्मक, स्वेच्छापूर्ण, मनोवैज्ञानिक होता है। प्रभावित होने वाले व्यक्ति या समूह के पास सदैव उसके अनुपालन के विषय में अनेक विकल्प मौजूद रहते हैं। शक्ति प्राय शक्तिधारक के पास एक स्वतंत्र तत्व के रूप में रहती है। उसका प्रयोग शक्तिधारक दूसरों की इच्छा के विरुद्ध एवं प्रतिरोध के रहते हुए कर सकता है। प्रभाव संबंधात्मक होता है। उसकी सफलता का आधार प्रभावित व्यक्ति की सहमति या स्वीकृति होती है। शक्ति को अप्रजातांत्रिक माना जाता है। यह प्रतिशक्ति काउंटर पावर को आमंत्रित करती है और भय पर आधारित होती है, जबकि इसके विरुद्ध प्रभाव पूर्णतः प्रजातांत्रिक माना जाता है। उसकी अनुपालना व्यक्ति द्वारा स्वेच्छा से की जाती है। प्रभाव का प्रभाव विचार की असम, विचार की समानताओं और मूल्यों की समरूपता के कारण होता है। शक्ति और शक्ति के प्रयोग पर अनेक सीमाएँ लगी होती हैं। शक्ति कितनी भी अधिक क्यों ना हो, उसे किसी न किसी तरह के प्रभाव के सहारे की आवश्यकता पड़ती ही है। अन्यथा शक्ति के दुर्बल होते ही या प्रतिबंधों के अभाव में उसकी अनुपालना नहीं की जाएगी। प्रभाव की शक्ति असीम होती है और प्रभाव प्राप्त कर लेने पर उसका खुलकर लाभ उठाया जा सकता है, क्योंकि प्रभावक और प्रभावित इनके बीच एक सद्भावनापूर्ण संबंध स्थापित हो जाता है। सच्चे रूप में प्रभाव प्राप्त हो जाने पर शक्ति अनावश्यक हो जाती है। शक्ति को सभ्यता एवं संस्कृति के बाहरी तत्व के रूप में समझा जाना चाहिए। इसका प्रयोग निश्चित, सीमित और विशिष्ट रूप में किया जा सकता है। इससे प्रयोगकर्ता का स्वरूप प्राय सुनिश्चित होता है, जबकि प्रभाव प्राय व्यक्तिगत, अमूर्त और अस्पष्ट होता है। कुछ ऐसे उदाहरण हैं जिसमें शक्ति और प्रभाव एक दूसरे से पूर्णतः पृथक होते रहते हैं।
एक व्यक्ति शक्ति रखते हुए भी प्रभावहीन हो सकता है। उदाहरण के लिए 25 मार्च 1971 से 16 दिसंबर 1971 तक याहिया खान की पूर्वी बंगाल के संबंध में यही स्थिति। पूर्वी बंगाल मतलब वर्तमान जो बांग्लादेश है, उन्हें पूर्वी बंगाल के संबंध में केवल शक्ति प्राप्त थी, प्रभाव नहीं। दूसरी ओर शेख मुजीबुर रहमान को दिसंबर इकहत्तर के पूर्व पूर्वी बंगाल के संबंध में प्रभाव ही प्राप्त था, शक्ति या सत्ता नहीं। अतः प्रभाव को शक्ति की आवश्यकता नहीं पड़ती और शक्ति भी बिना प्रभाव के रह सकती है, लेकिन यह स्थिति साधारणतः लंबे समय तक नहीं रह सकती। शेख मुजीब जिन्हें 16 दिसंबर 1971 से पूर्व केवल प्रभाव प्राप्त था, उन्होंने दिसंबर 1971 में बांग्लादेश के संबंध में शक्ति भी प्राप्त कर ली थी। शक्ति और सत्ता। राजनीतिक संगठन उन संरचनाओं द्वारा निर्मित होता है जो कि बल के प्रयोग का नियमन करती है तथा सामाजिक सहयोग और नेतृत्व से संबंधित होती है। इसमें शक्ति और सत्ता का महत्वपूर्ण स्थान होता है। शक्ति व्यक्तियों, समूहों तथा भौतिक परिस्थितियों के प्रतिरोध के होते हुए भी स्वतंत्र कार्य करने की क्षमता का नाम है। यह आदेश देने की क्षमता है, उसे अपनी इच्छा को प्रभावशाली ढंग से पूर्ण करने की योग्यता के रूप में देखा जा सकता है और यदि आवश्यकता पड़े तो दूसरों पर थोपा जा सकता है। इतिहास में अनेक ऐसे उदाहरण हैं जिनमें दूसरे राज्यों पर अनधिकृत रूप से अधिकार किया गया अथवा उन पर विजय प्राप्त की गई, किंतु बाद में धीरे-धीरे उन्हें जन स्वीकृति प्राप्त हो गई और वे सत्ता बन गए। सत्ता के बिना शक्ति असंस्थायीकृत, असाधनात्मक, परिस्थितिजन्य एवं अनिश्चित होती है। सत्ता संस्थायीकृत होने के कारण अपने विषय क्षेत्र और प्रकृति में निश्चित होती है। उसके निर्देशों को बाध्यकारी मानकर पालन किया जाता है। सत्ता निश्चित, स्पष्ट और प्रकट होती है, इसलिए उसका विभिन्न स्तरों पर व्यक्तियों, संस्थाओं, समूहों में प्रत्यायोजन किया जा सकता है। शक्ति में इस प्रकार की स्पष्टता और निश्चितता का अभाव पाया जाता है। चार्ल्स मैरियम ने पॉलिटिकल पावर में शक्ति और सत्ता में कोई भेद नहीं किया है, लेकिन वास्तव में इस प्रकार का दृष्टिकोण उचित नहीं कहा जा सकता। शक्ति दमन का एक यंत्र हो सकता है और उसका प्रभाव भौतिक होता है, जबकि सत्ता सहमति पर आधारित होती है और इसके साथ ही अधिक प्रभावदायक होती है। अनेक राजनीतिक और सामाजिक संस्थाएँ ऐसी हैं जो कि बहुत अधिक सत्ता का प्रयोग करती हैं, किंतु केवल सहमति पर आधारित हैं, जैसे शिक्षक हैं, पत्रकार हैं और जनसेवक। ये सत्ता, इनकी सत्ता शक्ति पर आधारित नहीं होती, फिर भी उनका बहुत अधिक सम्मान किया जाता है। राजनीतिक व्यवस्था और संगठनों में ऐसे अनेक उदाहरण मिलते हैं जिनमें वरिष्ठ व्यक्ति के पास केवल सत्ता है और अधीनस्थ या कनिष्ठ व्यक्तियों के पास शक्ति, लेकिन यह अवांछित स्थिति ही है। इन दोनों का उचित संतुलन राजनीति की एक शाश्वत समस्या है जिसे सफल नेतृत्व के द्वारा सुलझाया जा सकता है। राजनीतिक व्यवस्था और संगठनों में सत्ता और शक्ति को सामान्य रूप से संयुक्त किया जाता है और ऐसा किया जाना आवश्यक है क्योंकि अत्यंत लोकप्रिय शासक को भी शासन सत्ता के संचालन के लिए सत्ता और शक्ति दोनों की ही आवश्यकता होती है।